सभी को मेरा जैभीम नमो बुद्धाए आज हम बहुजन मिशन दोहजार उन्निस और सत्य शोदक संग की इस यात्रा में पहुंचे हैं गाउं गांदला जिला मुजफर नगर यहां पर हम शहीद अमरेश के गाउं में आए हैं उनको निमंतर्ण देने के लिए 13 जन्वरी के शहीद सम्मान महसाभा के लिए आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि इस गाउं के अंदर इतनी जागरती है इतनी जागरुकता है कि इन्होंने अमरेश भाई के नाम का यहां पे एक हॉल बना रखा है शहीदों को याद करने के लिए आप इस में पढ़ सकते हैं उन्होंने साफ साफ लिखा है कि ऐसी एक्ट के अधिकारों की रक्षा करने के लिए और 2 अप्रेल में भारत बंध हवियान में हमारे भाई शहीद अमरेश कुमार को समाज को आप पर हमेशा गर्व रहेगा ऐसे शहीदों को हमारा शर्षत नामन जैभी यह पोस्टर अपने आप में काफी कुछ बया करता है इस गाओं के इस गाओं के अंदर मिशन के उपर काम करने वाले साथियों के बाले में मेरी इस गाओं में आके जब भी मैं आया हूँ पहले भी दोबार आया हूँ यहां के जब भी इन साथियों से बाचीत हुई है तो हमेशा मुझे एक नई उर्जा और नई प्रेणा मिली है और यह मैसूस हुआ है कि जो समाज के लिए लड़ते हैं उनके लिए समाज किस तरह कंधे जे कंधा मिला के साथ खड़ा रहता है उसका एक उधारन है यह गाओं साथियों अब मैं आपको दिखाना चाहता हूँ वो जगे जहां पे शहीद अमरेश की आदम कद प्रतिमा को स्थापित किया जाएगा यह इस गाओं के साथियों ने पहले से ही जगे चुनके रखी भी है आप देखिए कि यहां पे उन्होंने तै कि शहीद अमरेश की आदम कद प्रतिमा लगाई जाएगी और इस गाओं के लोगों ने इसके साथ ही तेह कि यहाँ पे ही एक और प्लेटफॉर्म बना के बाबा साहब की भी प्रतीमा लगाई जाएगी और आप जैसे देख रहे हैं कि यह गाओं के समाजिक सहीओक से ही संभा हुआ है कि इस पूरी जगे को यह अपने ढंक से विक्सित कर रहे हैं और यहाँ पे इनोंने बाबा साहब के और रविदाज जी का मंदिर भी बनाया है और उसके साथ साथ इस जगे को समाजिक रूप से सक्रिये बनाने के लिए बच्चों की पढ़ाई लिखाई की विवस्था भी कर रखी है और जो समाण गादलय गाओं को वहाँ अमरेश जी की सहाधत पे वहाँ पूरे देज भर से जो मिलेगा तो वो समाण अमरेश का नहीं रहेगा केवल वो समाण आप लोगों का भी होगा आप लोगों का होगा आप लोगों की सहर का होगा इस समाज का होगा जिस समाज ने ऐसे तेहरा सपूतों को बलिदान दिया तो इस बलिदान को एक मिसाल बनाने के लिए कि ओ देश के मानचितर पे से देश के इतिहास में से छिपाया ना जा सके उसको आने वाली पीड़ी पढ़े और उनसे एक प्रेणाले अपने आंदोलन के लिए परती सजग रहे जाग रुक रहे और ऐसे किसी भी तरह को किसी भी तरह से कोई अत्यचार जुल्म होता है तो वो समय समय पर अपने इस तरह के आंदोलन को करता रहे और समाज को स्वभी मानी बनाता रहे तो यही आप से निवेदन है कि आप लोग आपके बीच में आए हमारे बालक राम बोजी जो इस कारिकरम के सहींजक है सहींजक हमारे बालक राम बोजी तो आप इनका भी धन्यवाद करते हैं साथियों जयसा आप लोग को मालूम है हम लोग आपके बीच में पहले भी आए थे और आप से परमीशन लेने केपरपस से आए थे कि हमारा यह प्रोगराम है तो आपकी क्या राए है इस विंदू पर तो आप लोगों ने सभी ने सहमती दी थी तो उसके तहट ही हमारे स्टेचू जैपुर में तियार हो चुकी है सारी आदमकद पृतिमा आदे इसकी सरीर की यहां तक की वो तियार हो चुकी है पिसली बार परदान जी से भी हमने सबसे कहा था कि परदान जी को इन्वाइट करो बुलाओ तो सारी इस टेम मिल नहीं पाये थे पिसली बार परदान जी हम लोगों ने इपर बैठके बादचीत की थी तो अब की बार हम लोग आप लोगों को निमंत्रन देने के परपस से आए हैं सहमती तो पहले होई चुकी थी सबसातियों ने कहा कि परदान जी हमारे साथ है तो सहमती के बाद हम लोगने अब आपकी बार हम आपको आमन्तित करने के लिए आए हैं जिसमें हमारे पास कुछ लगबग सोतों कार्ड हैं जो आपको विशेष लोगों को देने हैं और ये पब्लिक ली जो है वो आपके पास में कुछ पंपलेट्स हैं अब सकता पड़ेगी तो आपको आपके पास फिर भी मोहिया कराई जा सकती है तो ये तो जैसा कि अभी हमारे भाई साब बोलचाय जी ने बताया है कि ये समाज का काम है किसी वेक्तिव से इसका काम नहीं हैं और खास तोर्थ से दो लोगों से अपील की है कि उसमें तो मैं मुख्य रूप से समझता हूं कि परदान जी से ज्यादा अपील की गई है कि उस पे परदान जी थोड़ा दियान दें और अपनी तरफ से जितना हो सकें अपने आस-पास के गाउं में भी इस बात को पिर काम किया हूं हमारे बुजरु में और जो अपने चेत्र समाजिक संग्ठ बना करके समाज को नई दिशा दैने के लिए लगे हुए हैं जागरू करने के लिए लगे हैं उनको भी शमानित किया जाएगा और उसके साथ साथ में जो साती हमारे दूर से पहुचेंगे तेहे तारिक के प्रोग्राम को द्यान में रखते हुए तो बारत तारिक की रात को 12 जन्वरी की रात को डॉक्टर मेडगर बवन रानी जासी रोड पहाड गंज दिल्ली में वहाँ पर हमने उसको बुक कर लिया है लगवग 5,000 लोगों का वहाँ पर हम लोगों ने इंतिजाम किया है जिसमें हम लोगों वहाँ पर कुछ आपके गद्दा और रजाई और खाने का जो सिस्टम होता है साम का भी खाना और सुबै का भी खाना वो हम लोगों ने वहाँ पर आप लोगों के लिए स्युदा देने का प्रियास किया है तो इस प्रिकार से पूरे देश से लोग आएंगे कोई किसी चत्र को समालेगा, कोई किसी शत्र को समालेगा ये सामुईक जिम्मोरी है और मैं तो साथियों ये कहता हूँ और इसलिए द्वारा से इस बात को हम लोग कर रहे हैं हमारे समाज में पहले बहुत से लोगों ने आउती दी तो ये तो समाज देता ही रहा है भौजन समाज तो ये सहाधत बेकार ना जाए और इससे एक प्रेण ना मिले जैसे हमारे साथी बताते हैं जब द्युत्यवी सुद्ध था तो भारत की तरफ से जो सैनिक लोग विदेशों में लड़ने के लिए गए थे उनकी जो जो उनकी सहाधत गई थी जो उनको सहीदी हुई थी उसकी यादगार में उन लोगों ने दिल्ली में इंडिया गेट बनाया था जिससे की ये कभी भूलने में ना है उसी प्रकार से माराश के अंदर हमारे समाज के 500 लोगों ने 28,000 विरोधी लोगों को हराने का काम किया था तो उसके लिए भी वहाँ पर भीमा कोरे गाम का इस्तम बनाया था तो ये उसी का एक पैटर्ण है बहुत जरूरी है जाना तो सभी को है दुनिया से लेकिन एक कहावत कहते हैं लोग ये दुनिया जब भी थी जब हम नहीं थे और अब भी है जब हम है और जब भी रहेगी जब हम नहीं होईंगे लेकिन जब तक हम लोग हैं जब तक अपने आपको जिंदा होने के लिए प्रिमानित करने का काम करें तो इसलिए ये उसी के एक छोटी सी मुहीम है आप लोगों से निवेदन हैं आप लोग भी पहुँचें गाम के और लोग को भी बताएं आसपास के लोग को भी बताएं जिससे कि ये प्रोग्राम जितने बड़ी ज़्यादा संक्याम लोग पहुचेंगे उतना बड़ा संबान मना जाता है मीटिंग के लिए संबान जो है वो एक अगर तुम संबान एक जार लोग के बीच में दो गए दूसरी संबान को आप एक लाक लोग के बीच में दो गए तो बड़ा संबान मना जाता है तो ज़्यादा लोग पहुचेंगे तो और अच्छा रहेगा तो आप लोग इदर आए हमारे बीच में इदर हमारे साथ में हैं बी आर बोज जी गाजवास से जो सोचल एक्टिविस्ट है और हमारे साथ में इदर मेरे राइट हैं साइड में अनिल सागर जी हैं जो दिल्ली में हमारे भोजन समाज पार्टी के पूर्व में परदेश के महासचीव रहे हैं जो निंचाज रहे हैं आप अमित गोतम जी हैं हमारे जी से बिलॉंग करते हैं आप भरत गोतम जी हैं जो कि गाजवास से बिलॉंग करते हैं आप संजीब सिंग जी हैं वो भी गाजवास से बिलॉंग करते हैं बड़े बड़े चैनलों में बड़े बड़े अकवारों में इनका काफी अच्छा नाम रहा है और बहुत से साती हमारे साथ इंजीनियर साथ हैं जो रेलवे में आप एमपलोई हैं तो ऐसे बहुत से साती हमारे साथ में हैं पूरे देश के लोग हैं तो आपसे भी निवदन करने के लिए आए हैं, आप लोगी भूस में हमारा सयोग करें। दन्यवाद, जय भीम, जय भाद, नमा बुद्दा। हमारे साथ हैं गांदला गाओं के प्रधान अशोक कुमार जी, ये बहुजन, सम्मान, महासभा के लिए आपसे कुछ कहना चाहते हैं। आपको हमारे साथ ही निमंतरंट दिया है, आपको क्या लग रहा है कि इस कारिकरम के क्या उद्देश्टे सही रहेंगे, कुल मिलाकर एकता रही सभी समाज में हुआरे, तो आप आएंगे इस कारिकरम? आज जरूर आएंगे, अपने दलबल के साथ आएंगे? पूरे हिम्म इस तेरह तर psychological के लिए कुछ समाज को संदेश देना चाहते हैं। उस livres गाओं गाओं जानकर में, आपक, भूछ. और आप अपने साथ अपने परिवार को ले के आएंगे। मोजिजिध्ये कि इसकार में लोग करका सभी अपने गाऊंगे के लाई लेकर आओंगा जोर आओंगा झी मैं अपील करता हूं की है मैं सभी पुरे बारत मां अपील करता हूं मेरे सभी दिल्ली पहुंचे राम्जिला मैदान मैं याब मिझे फनागर गाउं से भी में जा जाकर कौंगा की वाचरो दिली धन्यवाग आप शहीद अम्रेश के पिता हैं और इनके सहास और इनकी हिम्मत की हम लोग दाद देते हैं एक बच्चे को खोने के बाद भी इन्हों ने हम लोगों से पहली मुलाकात हुई तो उसमें ने हमसे कह था कि अभी तो समाज के लिए मेरा एक बच्चा गया, मेरा पूरा परिवार भी मैं अपने समाज के लिए दे सकता हूँ और उसकी शहादत को मैं सम्मान दूँगा, ठकूंगा नहीं, हारूंगा नहीं, सम्मान की इस लड़ाई में पूरे परिवार समाज सहित आगे डटा रहूँगा, धन्यवाद हमारे साथ हैं शहीद अमरेश की माता जी, माता जी जैभीम माता जी थोड़ा अमरेश के बारे में बताई किस तरहें के थे वो अच्छा अमरेश कैसे थे, थोड़ा उनके बारे में बताईए, शेतान थे नहीं, बढ़ी है था मेरा लड़का मरेश, करने खाने पद्धान रहाती है अच्छा हमार एक रहां जो आपको बहुत याद आठी है उसके बारे में आप अपने साथ अपने सब लोगों को लेके आई हैं हाँ सब लोगो कुम अपने साथ लेका आज आगे हैँ तेरे तरह तरीट मादर शक्या है महां दिल्ली पहुँच जाओ सब इसके बारे मां अमरेज के बारे मां जैभीम जैभीम नमभूद है मिलेंद्र गौतम यू टीवी से मैं आज आया हूं मुझफर नगर में जो की एक जॉली गाओं है और वहां पर कुछ लोग अरेश्ट भी हुए थे दो अगस्त दो अप्र को छोड़ा गया ना जवानों को छोड़ा गया और नहीं बुजर्गों को छोड़ा गया मेरे साथ एक है मैं जानने चाहिए सर आपको दो अपरेल में जो बंद किया था कितने दिन के लिए बंद किया था तीन मेहने के लिए तीन मेहने के लिए क्या नाम है आपका नाम चे जी आपको ऐसी अरेश्ट कर लिया गया दोस्तों बिना बाद को किसी को भी अरेश्ट करना शायद इस कानून में प्रावधान नहीं है और मैं आपको एक बात और बता दूं कि ऐसे जितने भी लोग हैं जो दो अप्रेल के धन्ना परदेश्ट भारत बंद में जो अरेश्ट बत हुए थे जुन को मारा गया पीटा गया या जो चतिकर्स भी हुए थे घायल भी हुए थे और जो जिनकी हत्या भी कर दी गई थी उन सभी को सम्मान दिया जा रहा है नई दिल्ली के राम लीला ग्राउंड में मैं जानना चाहूंगा सर यह सम्मान जो है आप सभी को देंगे या किसी एक अलग एक वर्ग बना रखा है जी इसको हमने तीन केटागेरी में बाटा है एक तो जो बच्चे हमारे सहीद हुए थे उनको इस्ट्याचू प्रोवाइड की जाएगी और जो हमारे जेल में गई थे उनके लिए शम्मान के लिए हमने कुछ अलग तरीका निकाला है वहीं पर हम चलेगा पता आप सभी मीड करते हैं समाजिक चेत्र में समाज को जगानगा काम करते हैं या जिनों ने सहाब काशिराम के समय से काम किया है जो हमारे बुजरुक जो पनाने के साथी हैं उन सब को भी हम वापिस सम्मानित करेंगे तो वहां पर तो बहुत सारे लोग हो जाएंगे हां लगबग हमारा टा अपने स्टेज पर चड़ेंगे जिनके माधम समान दो दो मिनिट के अंदर काफी लोग को इक साथ समान देंगे तो यह जो आपका कारे करम राम लीला ग्राउंड नई दिल्ली में होने चाह रहा है इसका टाइम दस बजे से हैं और यह चलता ही रहेगा जब तक हम पूरा रात के नहीं रात के नहीं दो फैर के आसपास तक हमाना पूराव है यह इसको आप कम्प्लीट कर देंगे हैं उससे पहले पहले हम लोग कर देंगे क्योंकि और भी चीज़े देखनी होती है प्रसासन का मामला भी होता है तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहँगा कि यह श के लिए पहुंचेंगे होँगे और वालों को देस्टेदारों को भी लेकि यह जोब यूवा है भारत जी में भारत जी से भी जानना चाहँगा सर इसकी जो आपने रूप रेखा बनाई है वो क्या है कुछ थोड़ा सा आइडिया रूप रेखा जिस परकार से बता दिया है सम्मान में बहुजन समाज के सम्मान में यह सभा लगाई जा रही है और उसको किन तरीके से तीन केटेगरी हमने बनाई है वो उपाद्ध जी ने बता दिया आपको कि इन केटेगरी के लोगों को हम सम्मान देंगे उन्हीं के लिए हम काम करेंगे गाउं करके परचार हो रहा है और ये महासाबा जो है एक पूरा हो सकता है शायद गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में या लिमका वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी ये नाम आ सकता है कि इतने सारे सम्मान एक ही दिन में दिये जाएंगे नई दिल्ली में राम लीला ग्राउंड में तेरा ज में बावा सहब आप रहे सर आपके पच्चे की एक परतिमा बन रही है और राम लीला ग्राउंड में इसको दी जाएगी तो आप कितने लोग वहां पर पहुंच रहे हैं ज्याद से ज्यादा आने की कोशिश करेंगे इस परतिमा को लगाने के लिए आपने कोई जगा निर्धारित कर ली है कर लिए कर लिए कर लिए आप कुछ कहना चाहेंगे इस प्रोग्राम के बारे में कर लिए पूरी प्रतिमा लगाएंगे हम अब हमने सहीद की प्रतिमा पूरी तरीके से लगाएंगे हमने सीमा निर्धारित कर लिए दोस्तों शहीद अंकुर जी के भाई हैं मैं सच जाना प्रतिमा कि बस जाएं और कि जजगा रहे हैं वह कहां पर और किस जगह लगा रहे हूं कि और जब ज्रू है जमीन है जी उसी जमीन में हम उसकी प्रतिमा लगा रहे है प्राइमरी स्कूल पांच वी तक का उसी के विल्कुल जफ्ट सामने प्रतिमा को लगाने के बाद में उसमें कोई भी किसी भी गाउं का बच्चे आए आ के पढ़ना चाहिए वहां पर बैटके तो उसमें पैटके पढ़ सकता है किसी भी गाओं का अपने SC ST OBC माइनोर्टी समाज के बच्चे कोई भी आगा माँ बैट के पढ़ सकते हैं तो गाओं का नाम और ग्राम छोटा असनपूर है यह कदीम जिला मेरिट है गल्ड रोड गल्ड जिला मेरिट आजो उंदा सहीरों के संवान में जै भी जै भी जै बारत अश्छल साफ में जै भी जै झालस प्सके लाओं जैके वेस्सावारे में भी जै जै लिजए हैं कर दो छोटोश च्टर्वारे में जी सकते हैं